हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Hypermetropia और उसके Symptoms के बारे में। तो चलिए देखते हैं क्या होता है Hypermetropia और क्या होते हैं उसके Symptoms. तो आइए सबसे पहले हम ये देखेंगे कि आप सबने कभी ना कभी तो ये ऑब्जर्व किया ही होगा कि कुछ लोगों को जो पास के ऑब्जेक्ट और कुछ लोगों को जो दूर के ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो क्लियर नहीं दिखाई देते हैं और वो certain type of eye glasses पहनना स्टार्ट कर देते हैं। पर क्या आप सबने कभी सोचा है ये किस कारण होता है? तो चलिए डिस्कस करते हैं ये किसके कारण होता है। It is due to the loss of power of accommodation of the eye के कारण। अब आप सब सोचोगे कि क्या होता है power of accommodation of the eye, तो चलिए डिस्कस करते हैं क्या होता है power of accommodation of the eye. ये एबिलिटी होती है आई लेंस की to adjust the focal length, ताकि जो रेज आती है आपकी फ्रॉम the distant object या नियर बाय ऑब्जेक्ट वो कहाँ पे जाके फोकस होती है, वो होती है रेटिना पे क्लियरली फोकस्ड होती है। इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं power of accommodation of the eye. जैसे कि आप फिगर में देख रहे हो, अगर कोई जो रेज आपकी आती है फ्रॉम the far object वो कहाँ पे जाके फोकस हो रही है, रेटिना पे। सिमिलरली आप देखोगे कि अगर कोई रेज आती है आपकी from the near by object वो कहाँ पे जाके फोकस हो रही है, रेटिना पे। तो चलिए अब हम ये देखेंगे कि some common types of defects कौन से होते हैं हमारे विजन में। तो चलिए देखते हैं कौन से होते हैं। Myopia, hypermetropia, presbyopia, cataract, night blindness, ये क्या होते हैं, कॉमन डिफेक्ट्स होते हैं हमारे विजन में। तो चलिए अब हम ये देखेंगे कि Hypermetropia क्या होता है। तो चलिए देखते हैं। Hypermetropia को हम फार साइटेडनेस भी बोलते हैं। और क्या होता है इसमें, इन Hypermetropia में क्या होता है, जो हमें डिस्टेंट ऑब्जेक्ट है वो हमें कैसे दिखाई देते हैं, क्लियर, बट जो नियर बाय ऑब्जेक्ट वो कैसे दिखाई देते हैं हमें, ब्लर। जिसका क्या मतलब हुआ, जिस पर्सन को हाइपरमेट्रोपिक आई डिफेक्ट होता है, जो उसका नॉर्मल नियर पॉइंट होता है is further away from the 25 centimetre. तो आइए अब हम ये देखेंगे कि क्या होता है जिस पर्सन को हाइपरमेट्रोपिक आई डिफेक्ट होता है, जिसका क्या मतलब हुआ, जिसका जो नॉर्मल रीडिंग पॉइंट कितना होगा, is beyond the 25 centimetre होगा। तो चलिए अब हम ये देखेंगे कि क्या होता है फॉर डिस्टेंट ऑब्जेक्ट के लिए इन हाइपरमेट्रोपिक आई डिफेक्ट में। मान लीजिए कि आपको डिस्टेंट ऑब्जेक्ट देख रहे हो, जो रेज आपकी आती है from the distant object and जब वो पास होते थ्रू the eye lens, वो कहाँ पे जाके फोकस होगी, रेटिना पे। जिसका क्या मतलब हुआ, वो इमेज कहाँ पे बनाएगी, रेटिना पे। जिसके कारण क्या होता है, जो आपको इन हाइपरमेट्रोपिक आई डिफेक्ट में हमें जो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट वो कैसे दिखते हैं, क्लियर।
सिमिलरली अब हम देखेंगे नियर बाय ऑब्जेक्ट में क्या होता है। मान लीजिए कि आपको नियर बाय ऑब्जेक्ट देख रहे हैं, जब जो कोई रेज आपके पास होती है फ्रॉम द नियर ऑब्जेक्ट, जब वो पास होती है थ्रू द आई लेंस, वो कहाँ पे जाके फोकस होगी, वो होगी बिहाइंड द रेटिना। जिसका क्या मतलब हुआ, आपकी इमेज कहाँ पे बनेगी, बिहाइंड द रेटिना। इसी के कारण क्या होता है, इन हाइपरमेट्रोपिक आई डिफेक्ट में हमें जो नियर ऑब्जेक्ट दिखते हैं वो कैसे दिखते हैं, ब्लर। तो चलिए अब हम ये देखेंगे कि कॉजेज ऑफ Hypermetropia कौन-कौन से होते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं कौन-कौन से होते हैं। The focal length of the eye lens is too long, जिसका क्या मतलब हुआ, जो फोकल लेंथ होती है हमारी आई लेंस की वो क्या हो जाती है, टू लार्ज। इसके कारण क्या होता है, जो कन्वर्जिंग पावर होती है आई लेंस की वो हो जाती है कम। इसी के कारण क्या होता है, जो हमें नियर ऑब्जेक्ट कैसे दिखते हैं, ब्लर। तो आइए अब देखेंगे कि सेकंड कौन सा होता है। सेकंड होता है the eye ball has become too small, जिसका क्या मतलब हुआ कि जो डिस्टेंस होता है आपका रेटिना और आई लेंस के बीच में वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। जिसके कारण क्या होता है, जो आपकी इमेज बनती है for the near by object वो कहाँ पे बनती है, बिहाइंड द रेटिना। इसीलिए जो क्या होता है Hypermetropia में हमें जो नियर बाय ऑब्जेक्ट कैसे दिखते हैं, ब्लर। तो चलिए अब हम ये देखेंगे कि सिम्टम्स कौन-कौन से होते हैं Hypermetropia के। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से होते हैं। हेडेक, ब्लरी विजन, जैसे कि आप सामने देख रहे हैं हाइपरमेट्रोपिक विजन और नॉर्मल विजन, एंड कौन सा होता है eye strain and then fatigue. ये हो गए हमारे सिम्टम्स ऑफ Hypermetropia। तो चलिए अब हम देखेंगे कि हमने इस वीडियो में क्या-क्या सीखा। तो चलिए देखते हैं। हमने ये सीखा कि Hypermetropia को हम क्या बोलते हैं, फार साइटेडनेस भी बोलते हैं। और जिस पर्सन को Hypermetropia होता है वो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट को तो क्लियरली देख सकता है, बट उसे नियर बाय ऑब्जेक्ट कैसे दिखते हैं, ब्लरी। और ये किस कारण होता है, ये होता है जब focal length of eye lens is too long हो जाए या फिर जो आई बॉल के हो जाए टू स्मॉल हो जाए। और हमने क्या देखा, सिम्टम्स कौन-कौन से होते हैं Hypermetropia के होते हैं, blurred, near vision, fatigue, headache and eye strain. I hope you like learning about Hypermetropia and its symptoms. Thank you and keep watching.